देश के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के सहकारी जो फडणवीस के शुरुआती दिनों से उनके साथ है, जिन्होंने देवेंद्र फडणवीस की अब तक की संपूर्ण जीवन यात्रा करीब से देखी है, ऐसे ओमप्रकाश उर्फ मुन्ना यादव, इनसे VKB News ने बात की और जाना कि देवेंद्र फडणवीस आम जीवन में किस तरह के व्यक्ति है और उनका व्यक्तिमत्व किस प्रकार का है, उनकी जीवन शैली कैसी है, वो अपने दोस्तों में किस तरह से समय बिताते हैं और ऐसी ही कुछ बातें। तो आइए देखते हैं VKB News ने मुन्ना यादव जी से इस खास चर्चा में उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के बारे में क्या-क्या जाना।
नमस्कार दोस्तों, आज दिन महत्वपूर्ण है क्योंकि आज है Maharashtra के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस जी का जन्मदिन। कोई व्यक्ति अगर बड़ा बनता है तो वो अपने कर्मों से बनता है। निश्चित तौर पर इसका एक अच्छा उदाहरण नागपुर में देखने को मिलता है। अगर कोई व्यक्ति बड़ा कैसे बना तो वो उसके सहयोगियों से, उनके मित्रों से, उनके परिवार से पता चलता है। हमारे साथ भी उनके सहयोगी, उनके मित्र भी हम कह सकते हैं और साथ ही साथ उनके सारे, अ, कार्यों में सहभागिता लेने वाले और साथ ही साथ पूरी तरह से खुद को झकझोर दे, देने वाले हमारे साथ मौजूद हैं ओम प्रकाश जी। नाम आप जानते होंगे क्योंकि चेहरा आपको दिख रहा है, निश्चित तौर पर ये एक बहुत बड़ा नाम है नागपुर का। यादव सर, सबसे महत्वपूर्ण चीज़, एक लाइन में अगर देवेंद्र जी को एलेबरेट, उनको डिस्क्राइब किया जाए तो क्या कहेंगे?
देखो, इतना सादा सीधा आदमी है, उनकी जो रहनी माना इतनी सीधी है। एक अनुभव मैं आपको बताऊंगा कि देवेंद्र जी के साथ मैं चलो में ट्रेन से अयोध्या जाना निश्चित हुआ दूसरी कार सेवा में। तो उस समय मैं ट्रेन में उनके साथ था, चलो में हमारे साथ थे। जब हम लोग इलाहाबाद में रुके तो इलाहाबाद में पुलिस पकड़ रही थी, सबको पकड़ रही थी। हम सब लोग एक में के पीछे छुपकर वहाँ बचे पुलिस से। पुलिस से बचने के बाद जब हम नीचे उतरे, नीचे उतरने के बाद वहाँ पर नींद बहुत लग रही थी, सफ़र ज़्यादा हो गया था। तो वहाँ पर जब हम लोगों को सोने का समय आया तो देवेंद्र जी ने फुटपाथ पर अपनी चादर डाली और एक तकिया उनके साथ थी, उसको फुलाया और रख के सोने लगे। तो एक अनुभव था मेरे को कि फुटपाथ पर सोते सोते एक बार एक पागल ने एक व्यक्ति के सर पे पत्थर डाल दिया था और वो यहाँ घाट रोड की घटना थी नागपुर के। तो मैंने उनको बोला कि देवेंद्र जी आप सो मत। बोले क्यों बे? तो मैं बोला बाबू मेरे को एक बात याद आई है, ऐसी ऐसी घटना है। तो वो तू जा एक काम कर, बोले एक लड़के को तबीयत बिगड़ गई थी, हमारे साथ हम लोग गए थे, 50 लोग गए थे वहाँ। तो उसमें एक लड़के की तबीयत बिगड़ गई थी, हम रिक्शा ढूंढ रहे थे, रिक्शे में बैठकर मैं वो लड़के को हॉस्पिटल ले गया, वहाँ के सरकारी हॉस्पिटल। हमारे पास उस समय स्थिति ऐसी थी कि प्राइवेट हॉस्पिटल में ले जाने पैसे भी नहीं थे। तो देवेंद्र जी बोले मेरे को कि तू एक काम कर, इसको <laughs> हॉस्पिटल जाके लेके आ, मेरे को आ रही है नींद, मैं थोड़ा देर यहाँ सो लेता हूँ।
और मैं जब दवाखाना उसको रिक्शे से ले गया, रिक्शे से उसको हॉस्पिटल से लेके आया, उसको वहाँ डॉक्टर ने दवाइयाँ दी, एक मेडिकल स्टोर से उसके लिए दवाइयाँ ख़रीदा, तो देवेंद्र जी मेरे को फुटपाथ पर सोए थे। इतना सीधा व्यक्ति महत्व है। जब मैं उनको बोला कि मैं तुमको बोला था कि मेरे आए बगैर सोना नहीं, तुम सो गए, तो वहाँ पे सही में ऐसी स्थिति थी इलाहाबाद की उस समय कि वहाँ पागल घूम रहे थे, वहाँ सब चोर लोग भी थे, रहते थे। इलाहाबाद की स्थिति वो ज़माने में बहुत ख़राब थी, अराजकता का माहौल था, और वहाँ पे वो सो गए।
अराजकता का माहौल।
फिर मैं आया वहाँ, जब उनको उठाया तो बोले यार मुन्ना कहीं नाश्ता करते। जब हम नाश्ता करने गए तो उस ज़माने में इलाहाबाद में एक होटल में गए, तो वो उस होटल में स्थिति ऐसी थी, सेल्फ सर्विस थी।
हम्म।
और मुझे लगा अपने नागपुर जैसा हाल है, मैं बैठा, मैं बोला वो ला के देगा नाश्ता। देवेंद्र जी ने मेरा नाश्ता भी लेके आए, मेरा नाश्ता लेके आए और मेरे को बोले नाश्ता करना, नाश्ता उसने नहीं लाया, आपने लाया, आमदार थे तब। तो मैं सोचा कि यार देवेंद्र जी ने नाश्ता लाया, मैं थोड़ा शर्मा गया। फिर मैंने नाश्ता कर लिया, मेरे को लगा प्लेट वो उठा के ले जाएंगे, उन्होंने मेरी प्लेट भी उठा के लेके चले गए। मैंने उनका स्वभाव इतना सीधा स्वभाव का व्यक्ति महत्व है। ऐसे अनेक किस्से हैं कि एक दिन हमको उन्होंने चुनाव के लिए चिमूर लेके गए। अब चिमूर में जिस उम्मीदवार का चुनाव था उसका इतना डर था, तो हम शंकरपुर गांव में एक शिक्षक के घर रुके थे।
हम्म।
अब वो शिक्षक क्या करता था, रात को डर के मारे हमको वहाँ सोने तो दिया उसने उसके घर में, लेकिन बाहर से लॉक लगा दिया।
हम्म। अच्छा।
तो मेरे कार्यकर्ताओं को
हम्म। लघु शंका के लिए बाहर हम्म।
पेशाब करने जाना था, तो उसने मेरे को बोला कि भैया ये मास्टर ने बाहर से बंद कर दिया, मेरे को तो पेशाब करने जाना है।
हम्म।
तो मैं देवेंद्र जी को उठाया कि वो कोई नंबर वंबर है क्या, बोला वो उसका जो गुरुजी का घर है उन्होंने अपने को बाहर से बंद कर दिया है वो उम्मीदवार के डर से।
हम्म।
<laughs> तो उन्होंने बोला इसको बगैर पेशाब करे सुला दे, बोले फ़ोन ही नहीं उठा रहा है। फिर मैंने बहुत आवाज़ वाज दिया तो वो आए और वहाँ पे वो हमको मेरे को छोड़कर हम वहाँ पंद्रह दिन रुके। और वहाँ पे हमारा उम्मीदवार जो थे भाजपा के, उस समय वो हार गए थे और पंद्रह दिन हम वहाँ रुके उनके लिए, उम्मीदवार के लिए। तो देवेंद्र भाऊ भी मेरे साथ वहाँ दस दिन रुके, पाँच दिन मेरे को छोड़ दिए और पाँच दिन। तो इतना सरल स्वभाव का व्यक्ति महत्व देवेंद्र जी का है कि ऐसी अनेक घटनाएं हैं कि देवेंद्र जी के गाड़ी में जब मैं जाता था तो देवेंद्र जी के गाड़ी में कोई डर के मारे बैठता नहीं था, क्योंकि देवेंद्र जी गाड़ी रास्ते में रोकते नहीं थे, किसी को खर्रा खाने को रोकते नहीं थे, किसी को नाश्ता करने रोकते नहीं थे।
हम्म।
वो निश्चित कर लेते थे कि अपन को इस, अपन यहाँ से नागभीड़ जा रहे हैं तो नागभीड़ में अपने को इसके यहाँ खाना खाना है, अपन रास्ते में कहीं खाना नहीं खाएंगे या नाश्ता नहीं करेंगे, उसी के यहाँ जाके खाना खाते थे। कोई अगर भूख लगे तो, तो चल ये मेरे पास भेल है, सूखी भेल, ये खा ले, इसके अलावा कुछ नहीं। एक अनेक बहुत सीधे साधे व्यक्ति देवेंद्र जी हैं। उनके अनेक ऐसी <laughs> ऐसी यादें हैं कि उनको जब अगर कहीं जाना रहता था तो कहाँ है, मैं बोलता था कि वो मैं घर पे हूँ तो तू चौक में आके खड़ा रहे, अपन जब कोंडाली से जाके आते, और कोंडाली के नाम से मेरे को लेके चले जाते थे अकोला, और दूसरे दिन वापस लेके आते थे। मैं बोलता था कि मैंने शर्ट पैंट भी नहीं लिया, कुछ नहीं हुआ, शर्ट पैंट नहीं लिया। जब हम गेस्ट हाउस में रुकते थे और जब सुबह उठता था, उठते थे, मेरे पहले उठते थे, उनको उस समय चाय बनाने की बहुत आदत थी, तो दो कप चाय बना के लाते थे और मेरे को बोलते थे उठना पे उठ चाय पी ले। मैं बोलता था यार अभी ब्रश नहीं किया, तो वो मेरे को बोलते थे शेर कभी मुंह नहीं धोता, चाय पी ले, अपने को जल्दी जाना है या नहाना भी नहीं है, जल्दी निकल, अब तेरे नहाने के लिए फुर्सत मेरे पास है ही नहीं, अपने को एक तुरंत वहाँ पहुँच के एक सभा करनी है। तो ऐसी स्थिति में देवेंद्र जी की ऐसी स्थिति थी कि <laughs> आप लोगों को बताओ, हम लोग तीन सौ रुपये का, तीन सौ रुपये का डीजल गाड़ी में डालते थे। गाड़ी के टायर पूरे चाटी थे। मैं बोलता था टायर तो डाल लेते गाड़ी में, कहीं से उधारी डाल लेते, नहीं पैसे तो मैं, मेरे को भी उधारी मिलती है मार्केट में, नहीं नहीं अभी अपन डाल लेंगे टायर। ऐसी स्थिति में देवेंद्र जी, ऐसी स्थिति देवेंद्र जी की थी जिस व्यक्ति पे आज तक एक पैसे का भ्रष्टाचार का आरोप लगा नहीं सका कोई, दुनिया पीछे कुछ भी बोले, लेकिन उस व्यक्ति की जो सादगी है, मैं, मैंने, मैं भी अनेक वर्षों से राजनीति में हूँ, पर देवेंद्र जी जैसी सादगी वाला नेता होना नहीं है। और उनकी श्रेष्ठता तो उन्होंने दिखा दिया कि मैं कितना श्रेष्ठ हूँ, Maharashtra में राजनीति में मैं कितना श्रेष्ठ हूँ। लोग जात पात का राजकारण करते हैं, अनेक लोग नाम रखते हैं, लेकिन उनकी, उसकी जो व्यक्ति महत्व है, उस, उनका जो व्यक्ति महत्व है वो एक बहुत अलग व्यक्ति महत्व के व्यक्ति हैं। अ, ऐसी अनेक घटनाएं हैं जो उन्होंने अनेकों की मदद की है, अनेकों के, मैं बताता मेडिकल के लिए, अगर तुम मेडिकल का प्रॉब्लम है और मेडिकल में पेशेंट को मदद नहीं मिल रही है, अगर देवेंद्र जी के पास अपन लेके चले गए तो वो उस व्यक्ति का ट्रीटमेंट वहाँ देवे डॉक्टर को करना ही करना है, कहाँ से भी व्यवस्था करेगा डॉक्टर उस व्यक्ति का ट्रीटमेंट करेगा। आ, ऐसे व्यक्ति महत्व के देवेंद्र जी आज जिनका जन्मदिन है, मैं प्रभु के चरणों में प्रार्थना करता हूँ कि ईश्वर उन्हें उदंड आयुष दे, आयुष्य दे, उन्हें उत्तरोत्तर उन्नति दे। भाऊ, अगर आने वाले 2024 के चुनाव में देवेंद्र जी फिर से मुख्यमंत्री Maharashtra के हो, आगे और उनकी उन-, आ, उन्नति हो, यही प्रभु के चरणों में प्रार्थना करता हूँ और उन्हें जन्मदिन के उपलक्ष्य में फिर से बहुत बहुत लाख लाख शुभेच्छा देता हूँ। धन्यवाद।
Thank you. निश्चित तौर पर ये बात तो इन्होंने बहुत सही कही। पूरे Maharashtra ने देखा कि मुख्यमंत्री पद जो कि Maharashtra का सर्वश्रेष्ठ पद है वो एक झटके में उन्होंने छोड़ दिया और पार्टी का आदेश जब आया तब उन्हें मुख्यमंत्री पद के लिए जब उन्हें कहा गया तो उन्होंने वो भी हंसते हंसते स्वीकार कर लिया। उनके बाद उनका स्टेटमेंट भी था कि मुझे अगर पार्टी कहे कि आप घर में बैठ जाइए तो बड़ी खु-, बड़ी खुशी से मैं घर बैठ जाऊंगा। निश्चित तौर पर ये एक व्यक्ति की महानता ही दिखाता है कि का-, कर्म के प्रति कितना समर्पित रहा जा सकता है। इसका एक उदाहरण देवेंद्र फडणवीस जी है, ऐसा हम मानते हैं। कैमरामैन रोशन के साथ नीलेश फरकाड़े, VKB News के लिए।